हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो सब? उम्मीद है सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं शुरू कर रहा हूँ लिब्रे ऑफिस की क्लास शुरू कर रहा हूँ, ट्यूटोरियल लिब्रे ऑफिस की आज से शुरू होगी। तो सबसे पहले देखो लिब्रे ऑफिस में तीन चीज़ें हमको पढ़ना है, राइटर, कैल्क और इम्प्रेस। राइटर का मतलब वर्ड प्रोसेसिंग, जो कि तीसरा चैप्टर है हमारा। अब तीसरा चैप्टर ये O Level का भी है और ट्रिपल सी का भी है, इसलिए अब दोनों लोग इसको पढ़ सकते हो, बहुत एंजॉय कर सकते हो, बहुत अच्छा होगा। अच्छा, अगर O Level की बात करें तो इस तरह से आपको वहाँ पर सिलेबस देखोगे अगर, तो पहला जो पेपर है एम वन, उसमें देखोगे ना कुल फर्स्ट चैप्टर है introduction to computer, second chapter है introduction to operating system, third है वर्ड प्रोसेसिंग, उसके बाद स्प्रेडशीट है मान लो, फिर प्रेजेंटेशन है, बाकी सब चार चीज़ें मैं पढ़ाऊंगा। लेकिन सबसे पहले आज हम वर्ड प्रोसेसिंग के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखो सबसे पहले अगर आप देखोगे कि यहाँ पे इसका उद्देश्य है कि अध्याय के अंतर्गत LibreOffice Writer, word processing के बेसिक्स जैसे डॉक्यूमेंट को खोलना, बंद करना, टेक्स्ट बनाना, मैनिपुलेट करना, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग करना, टेबल मैनिपुलेट करना, मेल मर्ज करना, बहुत चीज़ें होती हैं। राइटर ही हम इसमें पढ़ेंगे क्योंकि हमारे सिलेबस में राइटर है। तो राइटर को सबसे पहले तो हम, अ, डाउनलोड कहाँ से करेंगे भाई? तो कुछ नहीं करना, यहाँ पे लिखो LibreOffice Writer, किसी भी वेब ब्राउज़र में जाओ, LibreOffice Writer लिखो, और जैसे लिखोगे ना तो एक वेबसाइट आपके सामने खुल के आएगा। तो ऊपर सबसे पहले देखोगे LibreOffice dot O R G, ये जो वेबसाइट है देख लो एड्रेस, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, बिल्कुल फ्री में इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड पर क्लिक करोगे जैसे ही तो यहाँ पे आएगा कि कौन किस, जैसे विंडो 64 बिट कितना बिट है। अगर ये आपको जानना है ना कि हमारा जो सिस्टम है वो कितने बिट्स का है, क्या क्या है, वो सब चीज़ें हम यहाँ से जान सकते हैं। जैसे दिस पीसी यहाँ पे लिखा है ना ऊपर, इस पर राइट क्लिक करो, प्रॉपर्टीज़ में चेक कर लो। प्रॉपर्टी में जाओगे तो यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे देखो सिस्टम टाइप क्या लिखा है, 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम, मतलब हमारा 64 बिट है। हालांकि दोस्तों मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ, तो यहाँ से डाउनलोड पर क्लिक करोगे इस पर डाउनलोड हो जाएगा आसानी से। मुझे डाउनलोड करना नहीं क्योंकि मैं ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हूँ अपने पीसी में। इसको खोलोगे कैसे? खोलने का दो तरीका है, एक यहाँ से आप सर्च करके खोल सकते हो, यहाँ पे लिखो LibreOffice Writer, देखो यह है, खुल जाएगा। या फिर आप डायरेक्टली यहाँ पे जो शॉर्टकट आइकन है जो आपके डेस्कटॉप पे बना है वहाँ से भी आप डबल क्लिक करके खोल सकते हो। डबल क्लिक किया मैंने, इस तरह से खुल के आ गया हमारे सामने। ये जो हमारे सामने खुल गया ये है पूरा लिब्रे ऑफिस। तो लिब्रे ऑफिस में क्या होगा, लिब्रे ऑफिस की मेरी पहली क्लास है ये, इस वजह से आपको पूरा चीज़ें समझा देता हूँ। देखो सबसे ऊपर यहाँ पर राइटर होगा, हालांकि देखो ओपन फाइल, रिमोट फाइल ये सब लिखा होगा, इसका कोई अभी यूज़ नहीं है। देखो राइटर, कैल्क, इम्प्रेस, यही तीन हमको पढ़ना है। Draw, maths, formula, base, database, ये सब चीज़ें हमारे सिलेबस में नहीं है। हमको सबसे पहले राइटर ओपन करता हूँ। देखो ये हमारे सामने राइटर खुल के आ चुका है। तो पहली क्लास है, तो पहली क्लास में सबसे पहले आपको मैं बताता हूँ कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट, जो बड़ी ध्यान से सुनना, नोट बना लेना, नोट्स कर लेना। और ये क्लास पहली है तो इसको डेमो के रूप में ले सकते हो आप। इसको मैं यूट्यूब पे भी डाल दूंगा और इसको एप्लीकेशन में भी डाल दूंगा। तो आप अगर आगे भी पढ़ना चाहते हो मेरे साथ O Level फर्स्ट पेपर, तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड करो और वहाँ से पूरा डिटेल्ड पूरी क्लासेस आपको वहीं एप्लीकेशन पे मिलेंगी, goalyaan एप्लीकेशन, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ना शुरू कर दो। अगर आप डाउनलोड कर चुके हो और ऐप में देख रहे हो तो ऑल द बेस्ट, पढ़ते रहो, आसानी से पास भी हो जाओगे, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस ध्यान से जो जो चीज़ें मैं बताऊँ सीरियसली उसको पढ़ना, ठीक है। तो सबसे पहले ऊपर सबसे क्या होता है भैया, टाइटल बार होता है। इसको ऊपर वालों क्या कहते हैं, बड़ा कर दिया थोड़ा सा, इस ऊपर वाले क्या कहते हैं, टाइटल बार कहते हैं। लिखा है अनटाइटल्ड वन LibreOffice Writer, यहाँ पे लिखा रहेगा ऐसे ही। टाइटल बार में कुछ खास नहीं होता, बस इधर ये लिखा रहता है नाम, जो भी आपका, जो भी बना रहे, जो भी लिख रहे हो उसका नाम। तो एक क्वेश्चन पूछता है कि बाय डिफॉल्ट क्या नाम होता है LibreOffice Writer का, तो यहाँ पे देख सकते हो ना अनटाइटल्ड वन लिखा हुआ है, मतलब बाय डिफॉल्ट अगर आप कोई नाम नहीं चेंज कर रहे हो तो अनटाइटल्ड वन के नाम से होता ही है, ठीक है। दूसरी चीज, दाहिने साइड जब आओगे, एकदम दाहिने साइड, तो यहाँ पे ये देखो क्लोज बटन, ये क्या होता है, ये छोटा बड़ा करने के लिए होता है, और ये मिनिमाइज, ये रिस्टोर डाउन लिखा है, मतलब इसको करोगे छोटा भी हो जाएगा, इससे से बड़ा भी हो जाता है। ये होता है क्लोज बटन, और ये होता है मिनिमाइज करने के लिए। ये चीज़ें टाइटल बार में होती हैं। अब टाइटल बार के जस्ट नीचे ये होता है मेनू बार। मेनू बार में क्वेश्चन पूछता है कि पहली बात तो पूछेगा मेनू बार कहाँ होता है, टाइटल बार के नीचे होता है, ठीक है भैया। और मेनू बार में पूछेगा कितने मेनू होते हैं राइटर में, पूछ सकता है ये, पूछ सकता नहीं, बहुत क्वेश्चन पूछा, मैं देखा हूँ, जानता हूँ। तो कितने होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह मेनू होते हैं कुल। नोट करते चलो जो जो मैं बता रहा हूँ। सबसे ऊपर टाइटल बार, उसके बाद मेनू बार, कुल कितने मेनू होते हैं, ग्यारह मेनू होते हैं। File, edit, view, insert, format, style बड़ा कर दूं, देख लो, स्टाइल, टेबल, फॉर्म, टूल्स और विंडो और हेल्प। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फाइल भी है, एडिट भी है, व्यू भी है, इंसर्ट, फॉर्मेट, स्टाइल, यहाँ तक ज़्यादा इंपॉर्टेंट, टेबल तक है, सारे इंपॉर्टेंट ही है, इतना समझना। फॉर्मेट आपको अच्छे से पढ़ना है, सारा पढ़ना है, मैं बताऊंगा आगे वो चीज़ें। उसके नीचे ये तो मेनू बार हो गया, आपने समझ लिया। मेनू बार के जस्ट नीचे जो होता है ना भैया, इसको कहते हैं, क्या कहते हैं भैया, इसको कहते हैं टूल बार। कौन सा tool bar, standard tool bar. ये होता है व्यू में। व्यू में जब टूल बार में जाओगे ना, अभी मैं आगे हम लोग व्यू पढ़ेंगे पूरा, लेकिन जो चीज़ हमारे सामने आ रहा है उसको मैं बताते चल रहा हूँ आपको।
तो टूल बार में जब देखोगे तो यहाँ पे स्टैंडर्ड टूल बार के नाम से देखो यहाँ पे टिक हुआ है, टिक का मतलब डॉक हुआ है। इसको चाहे तो हम अनडॉक कर सकते हैं। जैसे इस पर टिक करोगे आप, क्लिक करोगे ना, तो ये टिक हट जाएगा और ये अनडॉक हो जाएगा। देखो ये यहाँ आपको देखना यहाँ पे है कुछ हटता है कि नहीं, यहाँ पे ध्यान नज़र बनाए रखना। जैसे मैं इस पर स्टैंडर्ड पर क्लिक किया, हट गया कि नहीं हट गया? हाँ भाई हट तो गया, मतलब स्टैंडर्ड टूल बार हमारा गायब हो गया। कहने का मतलब टूल बार से हम इसको डॉक भी कर सकते हैं, अनडॉक। ये देखो स्टैंडर्ड लिखा है, फिर स्टैंडर्ड पर जैसे क्लिक करूँगा देखो फिर से आ गया ये। इसको क्या कहते हैं भैया? Standard tool bar. Just standard tool bar के जस्ट नीचे इसको कहते हैं फॉर्मेटिंग टूल बार। क्या होता है? फॉर्मेटिंग व्यू में जाओ, टूल्स में जाओ, और ये देखो ऊपर लिखा है फॉर्मेटिंग। तो फॉर्मेटिंग टूल बार पे क्लिक करोगे जब ना, तो ये गायब हो जाएगा। फिर से नज़र बना कर रखना ये इस पे नीचे वाले पे, देखो इस पर क्लिक किया गायब हो गया। अब फिर से इस पर डॉक कर दो भैया, अनडॉक कर दिया ना हमने। मतलब कि क्वेश्चन पूछेगा कि फॉर्मेटिंग टूल बार जो होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट डॉक होता है, तो बिल्कुल सही बात है, डॉक होता है। कौन कौन सा डॉक होता है by default? Formatting tool bar और स्टैंडर्ड टूल बार, ये दोनों tool bar by default dock होते हैं। सिर्फ राइटर में नहीं, अगर एम एस वर्ड पढ़ोगे आप उसमें भी। देखो दोस्तों, वर्ड प्रोसेसिंग सिर्फ राइटर नहीं होता, वर्ड प्रोसेसिंग एम एस ऑफिस में भी होता है, जो कि एम एस वर्ड के नाम से जानते हैं। देखो यहाँ पे लिखा होगा, आगे मैं ये पी डी एफ आपको मिलेगा, वैसे एप्लीकेशन में मिलेगा सारा चीज़ें, ठीक है। एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, चिंता की कोई बात नहीं। जो लोग डाउनलोड कर चुके हो, ये एक बार बता देता हूँ मैं, पूरी कोर्स अच्छे से पढ़ाऊंगा, टेंशन की बात नहीं है। बेस्ट होगा और चीपेस्ट भी होगा, दोनों चीज़ें होंगी, गारंटी है। देखो इसमें Apple Works, M S Word, star offline, text matter, word perfect, open office, ये सब सारी राइटर भी होता है, सब वर्ड प्रोसेसिंग में आ जाते हैं, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे वो डिटेल से, अभी तो हम आपको पहली क्लास इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ मैं। इतना चीज़ें आपने जाना। अच्छा नीचे अब आते हैं, ये है स्टेटस बार, सबसे नीचे, सबसे नीचे का मतलब राइटर में सबसे नीचे ये है। हालांकि जो सबसे नीचे होता है कंप्यूटर में ना, ये जो है ये क्या है, ये तो टास्क बार होता है अपना। टास्क बार के जस्ट ऊपर आ, किसी भी राइटर जैसे का, काम कर रहे हो आप, राइटर में सबसे नीचे जो होता है उसको बोलते हैं स्टेटस बार। स्टेटस बार में क्या क्या होता है, पेज वन मतलब पेज नंबर लिखा होगा, वर्ड जीरो कुछ लिखा ही नहीं है तो जीरो लिखा रहेगा, हाँ जीरो करेक्टर भी है भैया, डिफ़ॉल्ट पेज स्टाइल इसमें लिखा रहेगा। और आगे बढ़ते हैं, इंग्लिश लिखा रहेगा, लैंग्वेज भी लिखा रहेगा इसी में। ये सब आपको पता होना चाहिए, नोट कर लेना भाई। और उसके बाद सबसे लास्ट में जब जाओगे ना, यहाँ पे लिखा रहेगा जूम। अभी जूम कितना है, हंड्रेड परसेंट है। अब इस मैक्सिमम कितना हो सकता है, देखो मैक्सिमम कर देते हैं ना, एक बार चेक कर लेते हैं क्या करना है। कितना हुआ, छः सौ, देख रहे हो छः सौ, मतलब छः सौ ज़्यादा नहीं हो सकता, मैक्सिमम छः सौ, मिनिमम पूछे तो ट्वेंटी है ना, और डिफ़ॉल्ट हंड्रेड। ये सब चीज़ें हमें मालूम होना चाहिए। तो अभी मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ वो चीज़ें, देखो इतनी चीज़ें हमको, जूम मिनिमम कितना हमने देखा twenty percent, twenty percent, maximum कितना देखा हमने six hundred percent, six hundred percent, default कितना देखा हमने हंड्रेड परसेंट, है ना। फॉन्ट साइज, फॉन्ट साइज इसी में बता देता हूँ आपको। फॉन्ट साइज डिफ़ॉल्ट पूछे ना, देखो ये डिफ़ॉल्ट नहीं है, ये क्या है हमने पहले से बता, डिफ़ॉल्ट होता है ट्वेल्व, डिफ़ॉल्ट कितना होता है ट्वेल्व होता है, बाय डिफ़ॉल्ट ये ट्वेल्व ही रहता है, ठीक है। बारह डिफ़ॉल्ट पूछे ना, font size drop down menu में मिनिमम मैक्सिमम पूछेगा, क्योंकि देखो इसमें दो दो क्वेश्चन अलग अलग पूछेंगे। ड्रॉप डाउन मेनू इसको बोलते हैं, जो इसमें रहता है ना ड्रॉप डाउन मेनू बोलते हैं। ड्रॉप डाउन मेनू में मैक्सिमम देखो नाइन्टी सिक्स और मिनिमम सिक्स है, बड़ा कर दूं देखो मिनिमम जब देखोगे दोस्तों छः होता है ये देखो, और मैक्सिमम देखोगे छियानवे होता है। यहाँ पे लिख देते हैं ये चीज़, ड्रॉप डाउन मेनू में मिनिमम छः होता है और मैक्सिमम नाइन्टी सिक्स होता है, डिफ़ॉल्ट होता है बारह। बारह अठारह क्यों दिख रहा था पता है आपको? क्योंकि ये जो टेक्स्ट मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया, क्योंकि पहले से मैंने कॉपी कर रखा था, तो इस वजह से ये अठारह है ना इसका, इस वजह से यहाँ पे अठारह लिख के आ गया। उसकी चिंता मत करना, अगर जस्ट पहले आप देखे होंगे, जैसे आपको कंट्रोल जेड करता हूँ, देखो सब हट गया। अब देखोगे तो बारह आ गया यहाँ पे, देखो ये, ये बारह आ गया, ये, ये देखो बारह है ना, मतलब इसका बारह होता है, ये आपको क्लियरली पता होना चाहिए। अब इसमें जो मैंने हटा दिया सब फिर से ला देता हूँ। ये देखो कहाँ तक लिखा था, कहाँ तक लिखा था भैया, इसका मिनिमम और नाइन्टी सिक्स और डिफ़ॉल्ट बारह लिखा, ठीक है। अब टोटल में मिनिमम मैक्सिमम भी पूछेगा आपसे। टोटल बोले तो जैसे यहाँ पे आप टोटल का मतलब होता है मैनुअल, मैनुअल का मतलब यहाँ पे कुछ भी लिखो, जैसे लिख दे एक हज़ार, देख रहे हैं एक हज़ार होता है कि नहीं, एंटर किया तो ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन आ गया, मतलब कि एक हज़ार नहीं हो सकता ये, ये ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन ही हो सकता है। मिनिमम पूछे तो मिनिमम एक कर दो, देखो कितना होता है, दो हो रहा है, मतलब कि मिनिमम एक नहीं हो सकता, दो ही हो सकता है। हालांकि बाय डिफ़ॉल्ट बारह होता है, बारह हमको पता चल गया मिनिमम ये दो होता है, और मैक्सिमम पूछे तो भैया ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन होता है। ये चीज़ें, इतनी चीज़ें नोट कर लो आप, यहाँ से लेके यहाँ से जूम नोट कर लो और फॉन्ट साइज भी नोट कर लो। लो नज़दीक कर देता हूँ, ड्रॉप डाउन मेनू में नोट कर लेना, और मिनिमम मैक्सिमम टोटल दो होता है मैक्सिमम। तो क्वेश्चन पूछेगा ड्रॉप डाउन मेनू में मिनिमम फॉन्ट साइज कितना होता है, तो छः, मैक्सिमम कितना होता है छियानवे, डिफ़ॉल्ट कितना होता है बारह। टोटल पूछेगा मैनुअली आप कितना कर सकते हो, मिनिमम दो, मैक्सिमम ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन हो सकता है, बस इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। जूम पूछेगा तो मिनिमम बीस परसेंट, मैक्सिमम छः सौ परसेंट, डिफ़ॉल्ट सौ परसेंट, ये सब चीज़ें होंगी। तो ये तो हो गया, स्टेटस बार भी आपने देख लिया। अच्छा, हालांकि ये पहली क्लास है, इंट्रोडक्शन क्लास है, अभी आगे आपको बहुत कुछ मैं पढ़ाऊंगा, बहुत कुछ सिखाऊंगा, उसका टेंशन आपको बिल्कुल लेना नहीं है। ये चीज़ें नोट करते चलना, जितना मैं बता रहा हूँ भाई उसको नोट करते चलना। अब सबसे राइट साइड में देखोगे ना, इसको बोलते हैं साइड बार। क्या बोलते हैं? साइड बार। देखोगे ना व्यू में ना, आ, साइड बार भी यहीं पे कहीं होगा। व्यू मेन्यू में साइड बार कहाँ गया भैया, नहीं दिख रहा है क्या? आ, किस में होता है ये, ये, ये टूल बार में साइड बार तो दिख नहीं रहा है, साइड बार नीचे होता है, ये देखो ये है, हाँ सॉरी, साइड बार यहीं व्यू में ही होता है ये भी। देखो ये लिखा है side bar, control plus F five इसका शॉर्टकट की भी होता है, नोट कर लेना, control plus F five side bar का शॉर्टकट की होता है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो गायब हो जाएगा वो, साइड बार गायब हो गया। फिर जैसे इस पर क्लिक करोगे control plus F five press करो, चाहे उस पर क्लिक करो व्यू में, ये आ गया। यही है साइड बार। साइड बार में कई सारी चीज़ें होती हैं, आगे हम पढ़ेंगे। प्रॉपर्टीज़, स्टाइल, प्रॉपर्टीज ये है, इस पर क्लिक करो ना प्रॉपर्टीज आ जाएगी। ये सारी चीज़ें इसमें पूरा ये मतलब फॉर्मेटिंग का पूरा सब कुछ आ जाता है कि आप टेक्स्ट बॉडी कैसी होगी, करेक्टर क्या होगा, स्टाइल, प्रॉपर्टी में स्टाइल, करेक्टर, पैराग्राफ, तीन पार्ट होता है। स्टाइल, करेक्टर, बड़ा कर दूं, स्टाइल, करेक्टर, पैराग्राफ, तीन चीज़ें होती हैं, तीनों चीज़ें के बारे में यहाँ पे लिखा रहेगा ये सब चीज़ें। ये साइड बार में, साइड बार में दूसरे सेक्शन में स्टाइल, कोई भी स्टाइल कर सकते हो आप। तीसरे में गैलरी के बारे में रहेगा। अब गैलरी में बहुत कुछ मिलेगा आपको, जैसे यहाँ पे इसको करो ना, ये आ जाएगा, ये देखो इस तरह से आ गया। इसको चाहो तो डिलीट भी कर सकते हो, हटा दिया मैंने, कुछ भी ले लो। आगे हम सब ये भी समझेंगे। नेविगेशन, नेविगेशन में क्या, पेज, पेज कहाँ पे जाना है, किधर ना, पेज नंबर एक लिखा है, गो टू, मतलब नेविगेशन का मतलब होता है कहाँ पे किधर जाना है आपको, किस साइड किधर दिशा दिखाना। उसके बाद पेज, पेज किस तरह से कौन सा साइज आप करना चाहते हो, बीट्स क्या होगी, हाइट, अभी बाय डिफ़ॉल्ट इतना लिखा हुआ है। ओरिएंटेशन पोर्ट्रेट है, पूछेगा क्वेश्चन कि बाय डिफ़ॉल्ट जो पेज होता है LibreOffice Writer में वो क्या होता है, पोर्ट्रेट, लैंडस्केप या कुछ और, तो लिख देना पोर्ट्रेट। देखो ये लिखा है ना पोर्ट्रेट, हम इसको बदल सकते हैं, लैंडस्केप बना सकते हैं। बड़ा कर दूँ थोड़ा सा, देखो इसको हम पोर्ट्रेट अभी है ये, लेकिन इसको चाहे तो लैंडस्केप बना सकते हैं। लैंडस्केप का मतलब क्या होता है, चौड़ा ज़्यादा हो जाएगा, दिखाता हूँ आपको। लैंडस्केप जैसे बनाता है पेज ना, देखोगे तो पेज ना चौड़ाई ज़्यादा हो जाएगी इसकी, इसको हटा दूँ तो समझ में आएगा। पेज की चौड़ाई ज़्यादा हो गई, देखो ये ख़त्म हो गया बड़ी जल्दी। अभी देखो पूरा एक ही पेज में था, लेकिन अभी देखो ऊंचाई छोटी हो गई। लैंडस्केप का मतलब दोस्तों होता है कि अभी इसको पोर्ट्रेट कर देता हूँ, देखो पोर्ट्रेट, अभी पोर्ट्रेट हो गया, अभी देखो पूरा बड़ा हो गया। तो पोर्ट्रेट में ऊंचाई ज़्यादा होती है, चौड़ाई कम। लैंडस्केप में ऊंचाई ज़्यादा, मतलब ऊंचाई कम होती है और चौड़ाई ज़्यादा होती है, ये आपको पता होना चाहिए। हालांकि मार्जिन ये सब चीज़ें इसी में सब होती हैं और हम सब कुछ बाद में सीखेंगे। तो ये हो गया आपका साइड बार। साइड बार का शॉर्टकट की भी आपने सीख लिया और ऊपर टाइटल बार, मेनू बार, ये आपका हो गया स्टैंडर्ड टूल बार, ये फॉर्मेटिंग टूल बार, और ये साइड बार, और नीचे ये स्टेटस बार। स्टेटस बार में क्या क्या होता है हमने सीखा। अच्छा, एक चीज़ ये होता है, इसको रूलर कहते हैं। रूलर, रूलर दो तरह का होता है, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल। व्यू में भी भी मिलेगा रूलर ये है। तो रूलर में क्या है, अभी वो ये जो हॉरिजॉन्टल रूलर है ये अभी तो एक्टिव है, वर्टिकल भी चाहो तो आप एक्टिव कर सकते हो। जैसे इस पे वर्टिकल पे क्लिक करोगे ना, देखो ये इधर साइड लेफ्ट साइड ये भी आ गया रूलर। तो बाय डिफ़ॉल्ट सिर्फ ऊपर रहता है, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल नहीं रहता। बाय डिफ़ॉल्ट वही रहता है, तो आप बाय डिफ़ॉल्ट वही रहने देते हैं, इसको हटा देते हैं, इधर हट गया। अच्छा, यहाँ से देखो इसको दूरी पूछेगा, मार्जिन कितनी होती है, दो सेंटीमीटर। देखो एक और दो, ठीक है, इधर से भी दो। ये सब चीज़ें आपको मालूम होना चाहिए। आगे हम अब अगली क्लास में मिलेंगे दोस्तों, और अच्छे और बहुत कुछ अभी सीखना है हमें राइटर में, ठीक है। तो ये तो आपकी पहली क्लास थी लिब्रे ऑफिस की, राइटर इसमें पढ़ाया मैंने। अब अगली क्लास में राइटर के बारे में अभी बहुत डिटेल से हमें बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ जानना है, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं और प्रैक्टिकल भी इससे संबंधित पच्चीस नंबर का आपका एक क्वेश्चन बनाने के लिए बोलेंगे कुछ बनाओ, वो सब चीज़ें हम लास्ट तक अच्छे से सिखा दूंगा आपको कि आप बड़ी आसानी से मतलब ईजिली आप बना सकते हो, ठीक है। उम्मीद है कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी भाई, अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब मान लो, अगर यूट्यूब पर देख रहे हो तो, अगर एप्लीकेशन में देख रहे हो तो अच्छी बात है, और अगर आगे पढ़ना चाहते हो आप तो एप्लीकेशन जरूर से ज़रूर डाउनलोड कर लेना सब लोग, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और पढ़ना शुरू कर देना। कोई दिक्कत कोई परेशानी तो मुझे आप लोग बताना वो भी, ठीक है। Thank you so much.